नमस्कार साथियों, आगे बढ़ते हैं अध्याय नंबर पंद्रह प्रायिकता, और उसमें हम देख रहे हैं उदाहरण नंबर पाँच। तो उदाहरण नंबर पाँच हमें क्या दिया है, तो चूंकि बोर्ड पे आधा क्वेश्चन नोट किया गया है, मैं आपको पूरा सुना देता हूँ। अगर आपको नोट करना है तो आप साथ में नोट कर सकते हैं, ठीक है। तो क्या दिया है क्वेश्चन, तो क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है। दो खिलाड़ी संगीता और रेशमा टेनिस का एक मैच खेलते हैं, ठीक है। दो खिलाड़ी है, एक है संगीता और एक है रेशमा, दोनों जो है टेनिस का एक मैच खेलते हैं। यह ज्ञात है कि संगीता द्वारा मैच जीतने की प्रायिकता जीरो दशमलव छः दो है। एक बार फिर सुनिए, यह ज्ञात है कि संगीता द्वारा मैच जीतने की प्रायिकता जीरो दशमलव छः दो है, तो रेशमा के जीतने की प्रायिकता क्या है, ठीक है। तो चूंकि हमें दिया है, सबसे पहले हम लिख देंगे संगीता द्वारा, क्या लिख देंगे, संगीता द्वारा, आप दिया है करके बता सकते हैं, यहाँ पे दिया है संगीता द्वारा मैच जीतने की प्रायिकता, क्या दिया है, संगीता द्वारा मैच जीतने की प्रायिकता। तो प्रायिकता को हम बता देंगे पी, है ना। तो कितनी दी हुई है, तो जीरो दशमलव छः दो ये आपको दिया है। अब आपसे ये पूछ रहा है कि रेशमा द्वारा मैच जीतने की प्रायिकता क्या है, तो यहाँ पे हम मान लेते हैं, माना कि, क्या लिख देंगे, माना कि रेशमा द्वारा मैच जीतने की प्रायिकता, ठीक है, मैच जीतने की प्रायिकता कितनी मान लेंगे, तो वो हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि हम यहाँ पे क्या मान रहे हैं। तो मान लेते हैं यहाँ पे कि पी ऑफ ए है, क्या मान लिया कि पी ऑफ ए है, तो यहाँ पे हमने मान लिया है, ठीक है। चूँकि हमको पता है, क्या लिखेंगे, चूँकि सभी प्रारंभिक, क्या लिखेंगे, सभी प्रारंभिक घटनाओं की, ये लाइन आपको लिखनी पड़ेगी, घटनाओं की प्रायिकताओं का योग कितना होता है, तो योग एक होता है। क्या होता है, एक होता है। क्या होता है, फिर से सुनिए, सभी प्रारंभिक घटनाओं की प्रायिकताओं का योग एक होता है। तो एक प्रायिकता ये है और एक प्रायिकता ये है, तो इन दोनों का योग कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। इसलिए हम बता देंगे यहाँ पे, इसलिए P of E plus P of A बराबर एक। पी ऑफ ई का मान कितना है आपके पास, जीरो पॉइंट सिक्स टू है, तो जीरो पॉइंट सिक्स टू, फिर पी ऑफ ए बराबर एक। जीरो दशमलव छः दो को उधर भेज देंगे तो काय का हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस का, तो जीरो दशमलव छः दो। अब एक में से हमको जीरो दशमलव छः दो माइनस करना है, तो ये छः दो, यहाँ पे दशमलव, यहाँ पे कुछ नहीं है तो जीरो, ठीक है। यहाँ से उधार लेंगे यहाँ पे, तो यहाँ बचा जीरो, यहाँ से उधार लेंगे यहाँ पे, तो यहाँ नौ बच जाएगा। दस में से दो गए तो आठ, नौ में से छः गया तो तीन, और ये जीरो आपके ऐसा कैसा। तो पी ऑफ ए बराबर कितना हो जाएगा, जीरो दशमलव तीन आठ, और यही आपका फाइनल आंसर है। ठीक है गाइस, तो उम्मीद है आपको पूरा क्वेश्चन समझ में आया होगा, और अगर फिर भी कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। फिलहाल आप इस क्वेश्चन को नोट कर लीजिए।